Hello guys, welcome to Mitra Gyan. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe to mitra gyan. आज हम डिस्कस करेंगे एलपीजी कनेक्शन के बारे में। एलपीजी कनेक्शन में क्या-क्या समस्याएं आ रही हैं और इन समस्याओं का समाधान हम किस तरीके से कर सकते हैं। हमारा मेन फोकस इस video में होगा pradhan mantri ujjwala yojana के बारे में, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में pmuy यानी pradhan mantri ujjwala yojana कहते हैं। तो चलिए video शुरू करते हैं। Global burden of digital study 2019 के अनुसार खाना बनाने के लिए ठोस ईंधन का उपयोग भारत में वायु प्रदूषण और इसके कारण होने वाली समय पूर्व मौतों का एक प्रमुख कारण है, जिसमें प्रति साल यानी हर साल लगभग 6 लाख लोग मर जाते हैं। इस रिपोर्ट में ऐसा बताया गया, इस स्टडी में ऐसा बताया गया। इस स्टडी का नाम क्या था? Global burden of disease. सबसे पहले बात करते हैं कि ईंधन क्या होता है। देखिए, ईंधन को हम इंग्लिश में बोलते हैं फ्यूल। ईंधन ऐसे पदार्थ होते हैं जो ऑक्सीजन के साथ मिलके क्या करते हैं, उष्मा पैदा करते हैं। क्योंकि आप, आपको पता होगा कि किसी भी चीज को जलाने के लिए हमें ऑक्सीजन चाहिए, इसीलिए हमने यहाँ पे ऑक्सीजन का उल्लेख किया है। जो ईंधन शब्द है वो संस्कृत भाषा का एक शब्द है। उस, उसमें क्या है, इंद। इंद का मतलब क्या होता है, जलाना। तो ऊर्जा का, ईंधन का क्या मतलब है, जलाना। ठीक है, अब ईंधन के कुछ प्रकार भी होंगे। तो ईंधन के हम मेनली तीन प्रकार से जानते हैं। सबसे पहला है ठोस ईंधन, जिसके बारे में अभी हम पढ़ने वाले हैं। तो ठोस ईंधन में क्या आएगा, लकड़ी, कोयला, गोबर, कोक, चारकोल आदि चीजें आ जाएंगी, बायोगैस वगैरह आ जाएगी। ठीक है, तो द्रव ईंधन में क्या होगा, जो द्रव चीजें होंगी लिक्विड फॉर्म में होगा, यानी पेट्रोलियम, जिसमें डीजल, पेट्रोल और घासलेट, कोलतार, ये सारी चीजें आ जाती हैं। फिर गैस ईंधन में क्या होगा, गैस वाली चीजें आ जाएंगी, जैसे प्राकृतिक गैस, हाइड्रोजन, कोयला गैस, जल गैस, ये सारी चीजें आ जाएंगी। हमारा मेन फोकस होगा ठोस ईंधन। ठोस ईंधन मतलब लकड़ी हो गया, कोयला हो गया, गोबर हो गया, गोबर के बने उपले हो गए, ये सारी चीजें पे हमारा मेन फोकस होने वाला है। इस समस्या से निपटने के लिए और स्वच्छ रसोई ऊर्जा तक पहुंच में सुधार करने हेतु भारत सरकार ने बहुत सारे उपाय किए हैं, जिस उपायों में एक उपाय है pradhan mantri ujjwala yojana यानी pmuy। तो बात करते हैं pradhan mantri ujjwala yojana के बारे, बारे में। इसे गरीब परिवारों को एलपीजी कनेक्शन प्रदान करने के लिए मई 2016 में शुरू किया गया था।
सोलह में शुरू करने कर, करने के बाद इसका जो मेन मोटिव था वो था कि हम 2020 तक 8 करोड़ एलपीजी कनेक्शन जारी करेंगे। ये इनका क्या था, लक्ष्य था। और जो लक्ष्य था मार्च 2020 का, इसको हमने क्या कर लिया, बहुत पहले ही अचीव कर लिया, यानी अगस्त 2019 में ही हमने इस लक्ष्य को क्या कर लिया, पार लिया, यानी हमने 8 करोड़ एलपीजी कनेक्शन को जारी कर दिया। उसके बाद जब हमारा ये पहला मिशन क्या हो गया, सक्सेसफुल हो गया, तो हमने क्या किया, ujjwala 2.O को भी लॉन्च किया। अगस्त 2021 में प्रधानमंत्री ने pradhan mantri ujjwala yojana के दूसरे चरण यानी ujjwala 2.O का क्या किया, शुभारंभ कर दिया। अब नोडल एजेंसी कौन सी है, यानी नोडल मंत्रालय कौन सा है, तो ये मंत्रालय किस मंत्रालय के अंदर आता है, ये आता है पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय। इस शॉर्ट फॉर्म में MOPNG यानी ministry of petroleum and natural gas बोलते हैं। इसके क्या क्या उद्देश्य हैं, महिलाओं को सशक्त बनाना और उसके स्वास्थ्य की रक्षा करना, यह हो गया पहला उद्देश्य। सेकंड उद्देश्य क्या है, भारत में अशुद्ध खाना पकाने के ईंधन के कारण होने वाली मौतों की संख्या में कम करना। जब इन ईंधनों को हम यूज ही नहीं करेंगे, जो अशुद्ध खाना पकाने वाले ईंधन है उनका यूज ही नहीं करेंगे तो क्या होगा, मौतें क्या होंगी, बहुत कम होंगी। घर के अंदर जीवाश्म ईंधन जलाने से जो वायु प्रदूषण होता है उससे बच्चों को भी खतरा होता है, तो उसके लिए भी हमने इस ujjwala yojana को चालू किया है। तो ये इसका हो गया तीसरा उद्देश्य। अब बात करते हैं, एक है council of energy environment and water और दूसरा है initiative for sustainable energy policy. इन दोनों ने मिलकर एक सर्वे किया, उस सर्वे का नाम था इंडिया रेजिडेंशियल एनर्जी सर्वे 2020। इसके अनुसार एलपीजी ने अब भारत के सबसे प्रमुख और आम रसोई ईंधन के रूप में बायोमास को प्रतिस्थापित कर दिया है। यानी जो गांव के अंदर या फिर आपके जो आपका जो स्टैंडर्ड एरिया है उसके अंदर भी आपको बहुत सारे ऐसे जगह मिल जाते हैं जहां पर बायोमास का यूज होता है, यानी जहां पर लकड़ी को जलाया जाता है खाना पकाने के लिए, गोबर गोबर से जो उपले बनते हैं उनका यूज किया जाता है। तो इस रिपोर्ट में बोला गया है कि उन ठोस ईंधनों को हटा के एलपीजी को लाया जा रहा है भारत में। वर्तमान में लगभग पिचासी प्रतिशत भारतीय घरों में एलपीजी कनेक्शन मौजूद है, लेकिन आपको पता है कि सबके पास अगर एलपीजी कनेक्शन होगा फिर भी वो लोग एलपीजी का यूज नहीं करते हैं, वो भी ठोस ईंधन जो होते हैं उनका ही यूज करते हैं। गांव वगैरह में होता है कि उनको फ्री में कनेक्शन मिल गया, उन्होंने फ्री में कनेक्शन ले लिया, लेकिन वो यूज क्या कर रहे हैं, अभी भी ठोस ईंधन का कर रहे हैं। इसीलिए पिचासी प्रतिशत जो भारतीय घर रहेंगे उनके पास जो एलपीजी कनेक्शन हैगा, लेकिन वर्तमान में सिर्फ इकहत्तर प्रतिशत घरों में ही इसका उपयोग अपने प्राथमिक रसोई ईंधन के रूप में किया जा रहा है।
जबकि 10 साल पहले ये संख्या कितनी थी? 30% थी बस। हमने इसमें 10 साल के अंदर कितने प्रतिशत की वो कर ली है? 41% का इजाफा हमने इसमें कर लिया है, बढ़ोतरी कर ली है। देश में रसोई गैस अवसंरचना का कई गुना विस्तार हुआ है। पिछले छह वर्षों में, छह, छह वर्षों में यानी छह सालों में देश भर में 11,000 से अधिक नए एलपीजी वितरण केंद्र खोले गए हैं। आपको पता है कि एलपीजी वितरण केंद्र जहां पर मान लो खोले गए हैं, वहां से क्या हुआ होगा, सर्विसेज प्रोवाइड की गई होंगी, इसीलिए इनको बड़े तादाद में खोला गया है। जब मान लेते हैं कि आप, आप लोग क्या कर रहे हैं, फ्री में कनेक्शन दे रहे हैं, लेकिन उसको सर्विस देने के लिए एलपीजी वितरण केंद्र नहीं होंगे तो उसका कोई हमारे लिए औचित्य नहीं होगा, इसीलिए इनको इतना ज़्यादा खोला जा रहा है। अब समस्याओं की बात करते हैं कि इससे संबंधित समस्याएं क्या हैं। जैसे कि जानते हैं आप लोग कि एक से डेढ़ साल हो गए कि हर चीज़ आपको महंगी देखने को मिल रही है, जो कीमतें हैं वो हर चीज़ की बढ़ रही हैं, उसी में एलपीजी भी आता है। यानी एलपीजी की जो कीमत है वो क्या हो गई है, बढ़ गई है। और महामारी के कारण बहुत सारी समस्याएं आ गई हैं लोगों के ऊपर। लोगों के पास जॉब नहीं है, लेकिन उनके पास एलपीजी का अल्टरनेटिव नहीं है। अगर वो अल्टरनेटिव क्या है उनके पास, उन्हें फिर से ठोस ईंधन की तरफ जाना पड़ेगा, तो ये तो एक अच्छा विकल्प नहीं है। इसीलिए उन्हें क्या करना पड़ रहा है, एलपीजी को वहन करना पड़ रहा है, जो बहुत उन्हें महंगा पड़ रहा है। एलपीजी रिफिल की कीमत नवंबर 2021 में पिछले वर्ष तकरीबन 500-600 रुपये थी, जो 50% बढ़ चुकी है। जो सिलेंडर आपको 500 पे 600 रुपये मिल रहा था, वही सिलेंडर आपको सेम 900 रुपये में मिल रहा है इस समय। तो जो कीमतें हैं 40 से 50% तक बढ़ चुकी हैं, जिससे जो आम एक नागरिक है उसकी जो इनकम है उस पर बहुत ही ज़्यादा प्रभाव पड़ा है। यानी एक आम आदमी अपने नॉर्मल जो उनके पास सैलरी मिलती है उसका तकरीबन 10% सिर्फ एलपीजी पे ही खर्च करना पड़ेगा उसे। मई 2020 के बाद से किसी रिफिल सबसे, किसी रिफिल सब्सिडी का नहीं होना। मई 2020 में क्या हुआ कि आपको रिफिल में सब्सिडी मिलती थी, यानी कि आप अगर सिलेंडर लेंगे तो आपको सब्सिडी मिलती थी जो आपके सीधा बैंक में ट्रांसफर हो जाती थी, लेकिन उसको अब बंद कर दिया। कब से? बीस, 2020 मई से, ठीक है। अब जब सब्सिडी बंद हो गई है तो लोग क्या कर रहे हैं, फिर से लकड़ी ढूंढ रहे हैं, गोबर ढूंढ रहे हैं, क्योंकि वो बहुत ही आसान और बहुत ही कम प्राइस में उन्हें अवेलेबल हो जाती है, जिससे क्या होगा, फिर से वही स्थिति पैदा हो जाएगी जो पहले थी।
लगभग 30% भारतीय परिवार उनके प्राथमिक रसोई ईंधन के रूप में बायोमास पर निर्भर हैं। यानी जो 30% जो भारतीय परिवार हैं वो अभी भी क्या क्या यूज करते हैं, बायोमास का यूज करते हैं। जैसे कि कोयला वगैरह कोयला वगैरह का यूज कर लेते हैं, लकड़ी वगैरह का यूज कर लेते हैं और जो गोबर के उपले होते हैं उनका यूज कर लेते हैं। जिसका मुख्य कारण क्या है, क्योंकि एलपीजी की क्या हो गई है, कीमतें बढ़ गई हैं। इसीलिए उन्होंने क्या किया कि एलपीजी का रिफिल करवाने से अच्छा उन्होंने जो ठोस ईंधन है उनका प्रयोग करना अच्छा समझा। अन्य की बात करें तो 24% परिवार में ऐसा है कि वो लोग क्या करते हैं, बायोमास भी यूज़ करते हैं और एलपीजी का यूज़ भी करते हैं। अब होता क्या होगा, देखिए एलपीजी का यूज़ कब करते होंगे, जब उनके घर में कोई रिश्तेदार आते होंगे तो वो लोग एलपीजी का यूज़ करते होंगे, और वैसे नॉर्मल वो अपने लिए क्या करते होंगे, लकड़ी का, कोयले का या फिर बायोमास का यूज़ करते हैं। तो 24% ऐसे लोग हैं जो दोनों यूज़ करते हैं और 30% ऐसे लोग हैं जो सिर्फ बायोमास यूज़ करते हैं। कुछ और समस्याएं भी हैं। रसोई के लिए बायोमास का उपयोग मुख्य रूप से कहाँ कहाँ पे होता है? सबसे पहले तो होता है बिहार में, जस्ट इसके नीचे आ जाओ झारखंड में, इसके भी नीचे आ जाओ तो आपको क्या मिलेगा, छत्तीसगढ़ मिलेगा। उसके बाद इसी से सटा हुआ है मध्य प्रदेश, यहाँ पर भी होता है यूज। उसके बाद कहाँ पे होता है, ये है उड़ीसा, यहाँ पे होता है। उसके बाद यहाँ पर है वेस्ट बंगाल। तो ये आपको एरिया दिख रहा होगा, ये पूरा एरिया जो आपस में सटे हुए हैं, सबसे ज़्यादा जो बायोमास का यूज होता है वो इन्हीं एरिया में होता है। लेकिन सिर्फ ऐसा ही नहीं है कि इन पूरे एरिया में होता है, इनके सिर्फ ग्रामीण एरिया में होता है, क्योंकि ये ऐसे ऐसे जो जैसे बिहार हो गया, उड़ीसा हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, यहाँ पर कुछ शहर भी हैं अच्छे खासे, तो वहाँ पे यूज़ नहीं होता, लेकिन जो ग्रामीण एरिया है इनके अंदर वहाँ पे होता है यूज़। अदर स्टेट की बात करें जैसे कि राजस्थान हो गया, गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया, दिल्ली भी हो गया, यहाँ पर तो बायोमास का यूज़ बहुत कम होता है, लेकिन इसके अंदर कुछ मलिन मलिन बस्तियां भी होती हैं जहाँ पर इनका यूज़ अभी भी खाना पकाने के लिए किया जाता है। उसके बाद जो ग्रामीण एलपीजी उपयोगकर्ताओं के उपयोगकर्ता है, यानी जो ग्रामीण में जो लोग हैं जो एलपीजी का यूज़ करते हैं उनके पास डिलीवरी नहीं हो पाती। सिर्फ 50% ऐसे लोग हैं जहाँ जहाँ जिनके पास डिलीवरी हो पाती है, बाकी लोगों को क्या करना पड़ता है, उनको 10 या 15 किलोमीटर तक चल के जाना पड़ता है। चल के मतलब साइकिल पे जा सकते हैं या फिर जो भी उनके पास व्हीकल होगा उस पर जाएंगे, फिर वो भरवा के लाएंगे। तो ये भी एक समस्या के रूप में हम इसको देख सकते हैं।
अब हमने समस्या की बात तो कर ली, अब बात करते हैं कि इसका संविधान क्या होगा, कि आगे की राह क्या होगी। सबसे पहली बात, जो एलपीजी सब्सिडी है जिसको बंद कर दिया गया है, उसको हमें फिर से बहाल करने की ज़रूरत है, फिर से चालू करने की ज़रूरत है। क्योंकि अगर आप सब्सिडी फिर से चालू कर देंगे, जो लोग ठोस ईंधन की तरफ फिर से जा रहे थे वो फिर से कहाँ पर आ जाएंगे, एलपीजी की तरफ आ जाएंगे। उसके बाद ज़रूरतमंद जो लाभार्थी हैं उनकी पहचान करना। देखिए, जिनको ज़रूरत है सब सब्सिडी की, जिनको ज़रूरत है कि आप रिफिल में सब्सिडी दें, उनको कम प्राइस में दें, उनकी पहचान करना बहुत ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं है कि आप पूरे साल में बारह महीने होते हैं तो आप बारह सिलेंडर दें या फिर अनगिनत सिलेंडर दें, जितने बार भी वो ऑर्डर करते हैं। उसके लिए आप एक समय सीमा लगा सकते हैं कि आप आठ या फिर नौ अगर सिलेंडर लेंगे तो आपको सब्सिडी मिलेगी, उसके बाद अगर लेते हैं तो सब्सिडी नहीं मिलेगी। इससे क्या होगा कि जो नॉर्मल जो नॉर्मल परिवार होता है उनके उनका इतना यूज़ नहीं होता एलपीजी का, एक से डेढ़ महीना या दो महीना तक आराम से ये एक रिफिल चल जाता है इनका। तो इनके लिए इस प्रकार से उपाय किए जा सकते हैं। उसके बाद ujjwala yojana का और विस्तार हमें करना चाहिए। जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि अभी आठ करोड़ क्या किए गए हैं, कनेक्शन दिए गए हैं, तो इसको और विस्तार करने की जरूरत है, जिससे क्या होगा, एक अच्छा वातावरण हमारे आसपास आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद एलपीजी की जो समय पर उपलब्धता को बढ़ावा देना चाहिए। जैसे कि हमने आपको बताया कि 50% जो ग्रामीण एरिया है वहाँ पर डिलीवरी नहीं हो पाती, उनको पंद्रह, दस से पंद्रह किलोमीटर चल के जाना पड़ता है एलपीजी के रिफिल के लिए, तो उसकी जो उपलब्धता है उसको बढ़ाना चाहिए। उसके बाद जो बायोमास के लिए वैकल्पिक उपयोग को सुविधाजनक बनाना होगा, ठीक है। तो ये सारे कुछ थे आगे की राह। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you, thank you very much for discussion. मिलते हैं अगली वीडियो में।